दोस्तों, Dubai में किसी चीज की कमी हो ना हो, लेकिन एक चीज की कमी कभी नहीं देखने को मिलती और वो है पैसा। हम मिडिल ईस्ट की टोटल प्राइवेट वेल्थ की बात करें तो करीब 4.3 ट्रिलियन डॉलर्स है, जिससे आप ये बात समझ गए होंगे कि यहाँ की प्राइवेट वेल्थ कितनी ज्यादा हाई है। और यहाँ के रहने वाले लोगों का तो पूछिए मत, आपको एक से बढ़कर एक अमीर लोग ऐश की जिंदगी जीते हुए दिख जाएंगे। पर यहाँ सवाल यह आता है कि आखिर Dubai के अरबपति इतना पैसा खर्च कहाँ करते हैं? तो दोस्तों चिंता मत कीजिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Dubai के अरबपति अपने अरबों की दौलत आखिर किन किन चीजों पर और कहां-कहां खर्च करते हैं। दोस्तों ये बात तो आप सभी जानते हैं कि Dubai पूरा का पूरा रेगिस्तानी इलाके से भरा पड़ा है, लेकिन Dubai के अमीर लोगों को जितना ही प्यार पैसों से होता है उतना ही प्यार अपनी रेतीली जमीन से भी है। तभी तो ये इसके लिए कुछ भी करने को तैयार हैं, जिसका जीता जागता नमूना आप जरुक मोटर्स द्वारा तैयार की गई एक शानदार गाड़ी के रूप में देख सकते हैं। ये एक ऐसी कार है जिसके अंदर लैम्बोर्गिनी का इंजन और रोल्स रॉयस का कंफर्ट आपको दोनों ही चीजें मिलेंगी। पर इसका सबसे बेस्ट चीज ये है कि ये गाड़ी रेत पर भी बड़ी आसानी से चल सकती है। यानी कि अगर आप Dubai में रहते हैं तो ये आपकी सबसे पहली पसंद होगी, क्योंकि ये आपको लग्जरी और कंफर्ट के साथ-साथ रेतीली जमीन पर अपनी इस कार को भगाने का पूरा मौका देती है। दोस्तों जब बात खाने की आती है ना, तो ये एक ऐसी चीज है जिसे हर कोई खरीद सकता है और केक तो बहुत ही आराम से मिल जाता है। लेकिन जरा ठहरिए, क्योंकि Dubai के अरबपति हमारे और आपकी तरह नॉर्मल केक नहीं खाते, बल्कि ये तो गोल्ड प्लेटेड केक खाते हैं। जी हाँ दोस्तों, Dubai के लोग खाने में भी गोल्ड प्लेटिंग करवाना नहीं भूलते हैं। तभी तो यहाँ एक ऐसी शॉप है जिसमें 1200 डॉलर्स के कप केक मिलते हैं। जी हाँ, इनके गोल्डन फिनिश कप को देखकर आप हैरत में पड़ जाएंगे, क्योंकि इसे ये पूरी तरह से गोल्ड प्लेटेड के साथ सर्व करते हैं और कप केक के ऊपर लगने वाला सोना बिल्कुल असली होता है। इसी वजह से तो ये इतना महंगा मिलता है। अब दोस्तों आप ये देखकर इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर Dubai के लोग केक में गोल्ड प्लेटिंग करवाकर खाना पसंद करते हैं तो उन्हें सोने से कितना प्यार होगा, और उसी प्यार को दर्शाने के लिए लोग अपने हर चीज में सोना चढ़वाते हैं, फिर चाहे वो घड़ी हो, मोबाइल फोन हो या फिर गोल्ड प्लेटेड गाड़ी। जी हाँ, यकीन नहीं आता तो खुद देखिए कैसे ये कार पूरी तरह से कस्टमाइज करवाकर उसके ऊपर गोल्ड प्लेटिंग की गई है, ताकि देखने वाला बस इस कार को देखता रह जाए। दोस्तों सिर्फ इतना ही नहीं, Dubai के लोग सोने के इतने ज्यादा दीवाने होते हैं कि टॉयलेट तक को नहीं छोड़ते हैं। आपको Dubai में बहुत से ऐसे टॉयलेट देखने को मिल जाएंगे जहां पर सिर्फ और सिर्फ सोने की चीजें मौजूद है, फिर चाहे कमोड हो या फिर वॉश बेसिन। यहां तक कि लोग टॉयलेट पेपर तक में गोल्ड प्लेटिंग का इस्तेमाल करते हैं।
दोस्तों, Dubai की ट्रैफिक नॉर्मल दुनिया से भी बहुत ही अलग होती है, क्योंकि अगर यहाँ पर ट्रैफिक जैम लगा है तो ये समझ लीजिए कि खरबों रुपए की गाड़ी एक जगह पर एक साथ मौजूद होंगी। यहाँ के लोग छोटी मोटी और सस्ती गाड़ियों में घूमना पसंद नहीं करते हैं, या फिर नॉर्मल इंसान के पास कम से कम BMW, Mercedes तो होती ही है। और इसी वजह से यहाँ लगने वाला ट्रैफिक जैम में एक से बढ़कर एक महंगी गाड़ियां देखने को मिलती है, जिसे देखकर इंसान हैरत में पड़ जाता है। जैसे कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि Dubai के लोग अपनी रईसी को दिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं। ऐसे में ये महंगी महंगी गाड़ियां तो खरीदते हैं, लेकिन उन पर लगने वाला नंबर प्लेट भी ये कुछ कम महंगा नहीं खरीदते। तभी तो Dubai के बिलियनियर्स बिजनेसमैन आरिफ अहमद अल जरूनी ने एक नंबर का कार नंबर खरीदने के लिए 4.5 मिलियन अमेरिकी डॉलर दिए हैं। असल में यहाँ पर जो भी रॉयल नंबर होते हैं उनके लिए बोली लगाई जाती है और इन्होंने सबसे ज्यादा बोली लगाकर इस नंबर प्लेट को अपने नाम किया। अब आप खुद सोच लो, जो लोग नंबर प्लेट के लिए इतने पैसे पानी की तरह बहाने को तैयार हैं, उनके लिए पैसा हाथ के मैल से तो कम नहीं होगा। दोस्तों, ये बात तो आपने सुनी ही होगी कि जब जेब में पैसा आता है तो दुनिया पूछने लगती है, और Dubai के अमीर लोगों का भी कुछ ऐसा ही हाल है, जिनके जेब में इतना पैसा होता है कि दुनिया के बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज उनके घर में चाय और नाश्ते के लिए आते हैं। फिर चाहे वो सलमान खान हो, शाहरुख खान हो या फिर निकी मिनाज और जैकी चैन जैसे नेशनल इंटरनेशनल सेलिब्रिटीज हो, ये सब Dubai के अरबपतियों से अच्छे संबंध बनाकर रखते हैं। दोस्तों, जिस जगह पर लोग टॉयलेट करने के लिए भी सोने का कमोड इस्तेमाल करते हो, वो भला शादी और इवेंट्स में खर्चा करने से कैसे पीछे रह सकते हैं। हम आपको बता दें कि Dubai में छोटे से छोटा इवेंट होता है तो उसमें भी करोड़ों रुपए पानी की तरह बहा दिए जाते हैं। हम यहाँ पर होने वाली शादियों की बात करें तो शादियों में दिल खोलकर पैसा खर्च करने का चलन है और यहाँ पर 1979 से ऐसे ही चल रहा है। शेख मोहम्मद रशीद अल मखतूम ने 137 मिलियन अमेरिकी डॉलर्स की शादी कराई थी। तब से लेकर अब तक यहाँ की शादियों का बजट बढ़ता ही जा रहा है। दोस्तों, माना कि कुछ लोगों को जूते पहनने का काफी शौक होता है, इसलिए वो जूतों का अच्छा खासा कलेक्शन करके रखते हैं, जिनमें बॉलीवुड के फिल्म स्टार अक्षय कुमार भी शामिल हैं। और दोस्तों, Dubai के अरबपति लोग जूतों के कलेक्शन को एक अलग ही लेवल पर लेकर जाते हैं और उन्हें इस तरह कलेक्ट करते हैं जैसे कि चिड़ियाघर में जानवरों को कलेक्ट किया जाता है, जिनमें सबसे पहला नाम राशिद अलहर शाह का आता है, जिन्हें लोग मनी किक्स के नाम से जानते हैं। इनके पिता Dubai के बहुत बड़े कॉन्ट्रैक्टर हैं, जिनका बिजनेस अरबों का है और पिता के उन पैसों से इन्होंने खुद का बिजनेस स्टार्ट किया है।
जहां आज ये फैशन इंडस्ट्री में काम करते हैं और साथ ही साथ इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर भी अपने अच्छे खासे फॉलोअर्स रखते हैं, जिन्हें अपने रॉयल और लेविश लाइफस्टाइल दिखाकर अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। लेकिन ये सबसे ज्यादा चर्चाओं में अपने जूतों के कलेक्शन की वजह से रहते हैं। इनके पास मिलियन डॉलर्स शूज कलेक्शन मौजूद है और इनके सभी जूते एक से बढ़कर एक महंगे होते हैं, जिनमें से कुछ तो कस्टमाइज भी किए गए हैं और एक आध तो गोल्ड प्लेटेड भी है। दोस्तों, उम्मीद है Dubai के अमीर लोगों के पैसे खर्च करने के तरीकों के बारे में आपको काफी कुछ पता चला होगा।